जैहिन दोस्तो असी शब्द प्रती मिनट की गती से संपाथ के डिक्टेशन स्टार्ट इंडोनेशिया के बाली द्वीप में समहू बीस देशों की सालाना शिखर बैठक इस संकल्प के साथ खतम हुई की किसी भी सूरत में रूस युक्रेन रुकवाना ही होगा बैठक के बाद सभी देशों की सहमती से जो साजह बयान जारी हुआ उसमें इस प्रतीबदता पर जोर यही रिखांकित करता है कि दुनिया अब और युध नहीं चाहती महत्वपूर बात तो यह है कि आने वाले वक्त में इस महापरियास में भारत को अपनी बड़ी भूमी का निभानी है इसलिए भी कि अब समहू 20 की अध्यक्षता भारत को करनी है और अगली शिखर बैठक दिल्ली में होगी रूस युक्रेन युद के संधर्व में देखें तो समहू 20 एक महत्वपूर संगठन इसलिए भी है कि इसमें वे विक्सित और विकाशील देश शामिल हैं जो रूस युक्रेन युद के मुद्दे पर बटे हुए हैं ऐसे में यह समु युद रुकवाने की मुहिम में कितना सफल हो पाता है यह वक्त ही बताएगा युक्रेन पर हमला करने वाला रूस भी इस समु का सदस्से है बाली की बैठक में जिस तरह से युद का मुद्दा चाया रहा और रूस के रवये की आलोचना हुई उससे रूस की नाराजगी स्वाभाविक है ऐसे में युद रुकवाने के लिए कौन कितने और कैसे परियास करेगा यहे बड़ा सवाल है रूस युक्रेन युद के मुद्दे पर भारत का रुख शुरू से ही इसपश्ट है भारत कहता ही रहा है कि युद ततकाल रुकना चाहिए और कूट नीतिक तरीकों से समस्या का हल खोजा जाना चाहिए गोर तलब है कि इस साल सितंबर में परधान मंतरी नरेंदर मोदी ने रूस के राश्ट्रपती वलादी मेर पुतीन के साथ बातचीत में साफ कहा था कि आज का युग युद का नहीं होना चाहिए उनके इस संदेश की गूंज बाली शिखर बैठक में भी सुनाई देने का मतलब साफ है कि अब कोई भी जंग नहीं चाहता दुनिया के परिणाम कितने भ्यावे होते हैं यही सब देख ही रहे हैं लगभग सभी देश किसी ना किसी रूप में युद की मार जेल रहे हैं वैश्विक अर्थववस्ता की चूलें हिली पड़ी हैं महंगाई से हर देश परेशान हैं अर्थववस्ता में मंदी और महंगाई के साथ उर्जा संकट का सामना करना पड़ रहा है सो अलग इसके अलावा इस युद ने वैश्विक खादे संकट भी खड़ा कर दिया है इसलिए अब उन देशों को युद का राजनीतिक समाधान निकालने पर ज्यादा तेजी से काम करना होगा जो इस मुद्दे पर खेमे बाजी में फसे हैं और युद के कारण पैदा हालात की मार जेलने को मजबूर हैं स्टोब